नमस्कार दोस्तों, आप सभी का Krishna Dubey maths educator के यूट्यूब चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। तो हम कंप्लीट रिवीजन के प्रैक्टिस सेट टेन पे आ गए हैं। कल हमने नाइन किया था और आज हम टेन करेंगे जो कि ELLIPSE और हाइपरबोला होगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले वीडियो को जिन्होंने लाइक नहीं किया वो लाइक कर देंगे और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर देंगे और ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास शेयर कर देंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और स्टार्ट करने से पहले आपके वो एक बात बता दूं कि ELLIPSE और हाइपरबोला की प्रैक्टिस ऑलरेडी कराई गई है। जब थ्योरी की क्लासेस चल रही थी तो इसकी प्रैक्टिस कराई गई है, तो अगर आप वहां से भी देख लेंगे तो आपका बेटर हो जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन क्या होगा, फर्स्ट हम ELLIPSE करेंगे, उसके बाद फिर हाइपरबोला पे जाएंगे। तो फर्स्ट क्वेश्चन आपको इसेंट्रिसिटी पूछ रहा है। क्वेश्चन में ELLIPSE का इक्वेशन दिया गया है और इसेंट्रिसिटी पूछ रहा है। तो सबसे पहले इस इक्वेशन बनाएंगे x square upon a square, तो इससे डिवाइड करेंगे तो क्या आ जाएगा sixteen plus y square upon twenty five is equal to one. अच्छा, इसेंट्रिसिटी आपको फास्ट निकालने के लिए क्या रूल लगाना होता है, E is equal to under root one minus छोटा अपान बड़ा करते हैं, छोटा अपान बड़ा या छोटी अपान बड़ी जो कह सकते हैं आप। अच्छा, ये वाला इक्वेशन लगाएंगे तो करेंगे क्या हो जाएगा, अंडर रूट वन माइनस, तो छोटा कौन सा है सोलह अपॉन ट्वेंटी फाइव करेंगे तो इससे घटाएंगे क्या आ जाएगा नौ, मतलब तीन बटे पाँच। इसेंट्रिसिटी आपका कितना आ जाएगा three by five. Option A is the correct one. बस यही आपको ध्यान देना है इसमें कि अदरवाइज आप इक्वेशन लगाएंगे तो क्या होता है भाई, ये A is greater than, sorry, यहाँ पे जब डिवाइड करेंगे तो क्या बनेगा, B is greater than A, B is greater than A बन रहा है। तो B is greater than A के लिए क्या होता है, A square is equal to B square, और इसेंट्रिसिटी कहाँ से कहाँ तक होती है ELLIPSE की, तो जीरो और एक के बीच में होती है, तो क्या हो जाएगा वन माइनस ई स्क्वायर, ये वाला फॉर्मूला लगाएंगे। हाँ, ये, यही वाला सॉल्व करके ये वाली चीज़ आती है, बट इसको एक शॉर्ट कॉन्सेप्ट में कह देते हैं ऐसे, तो इससे जल्दी आ जाता है। तो क्या हो जाएगा थ्री बाई फाइव। अच्छा, चलिए स्टार्ट करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम चलते हैं। नेक्स्ट हमारा क्या है देख लेते हैं। क्वेश्चन में कह रहा है आपको कि एक क्वेश्चन दिया गया है पैरा ELLIPSE का, और ELLIPSE में कह रहा है कि आपको दो फोकस दिए गए हैं और एक पॉइंट दिया गया है पी, उनको उनके डिस्टेंस को मिलाने पर उनका सम क्या होता है वो क्या होता है आपको बताना है। तो सबसे पहले देख लेते हैं क्वेश्चन ये कैसे बनेगा। तो जब हम ELLIPSE ड्रॉ करेंगे तो ये क्या है, A is greater than the B, मतलब A is greater than B बन रहा है, मतलब ए पे बन रहा है क्योंकि ए प्लस माइनस ए ही है। तो ELLIPSE कैसा बनेगा आपका, ऐसा ELLIPSE टाइप का बनेगा आपका। अच्छा, मान लीजिए कोई ये पॉइंट दिया गया है यहाँ पे पी, तो इसके फोकस से यहाँ पे एक फोकस होगा, यहाँ पे फोकस होगा, जो इसका डिस्टेंस होगा इनको सम करने पे क्या बनता है, लेंथ ऑफ मेजर एक्सिस। तो A is greater than B है इसमें, तो लेंथ ऑफ मेजर एक्सिस क्या हो जाएगा टू ए। अच्छा, इक्वेशन से हम पहले इक्वेशन बनाते हैं, तो इक्वेशन बनाएंगे तो क्या बनेगा, एक्स स्क्वायर अपॉन डिवाइड करेंगे तो कितनी बार टाइम जाएगा ट्वेंटी फाइव, और यहाँ डिवाइड करेंगे तो वाई स्क्वायर अपॉन सिक्सटीन जाएगा इक्वल टू वन। ए की वैल्यू आपको पता चल गई फाइव है, तो यहाँ पे रख देंगे टू इंटू फाइव, और सॉरी यहाँ पे फाइव है, टू इंटू फाइव करेंगे तो क्या आ जाएगा आपका टेन आ जाएगा, two into five is equal to ten आ जाएगा आपका। लेंथ ऑफ मेजर एक्सिस होती है अगर किसी पॉइंट को फोकस से मिलाने पर, मान लीजिए एलिप्स पे कोई, और उसमें भी होता है, मतलब ये हो गया आपका इसको कहते हैं ट्रांसवर्स और उसको कंजुगेट कहते हैं। अच्छा नाउ नेक्स्ट पे चलते हैं। वो वाले भी जब b is greater than a होता है तो उसमें भी लेंथ ऑफ मेजर एक्सिस होता है, बट बट उसमें क्या हो जाता है टू बी हो जाता है। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन क्या है देख लेते हैं। अच्छा क्वेश्चन में आपको कह रहा है, क्वेश्चन को एक साइड कर देते हैं फिर सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन में कह रहा है कि यदि किसी दीर्घवृत्त के नाभिलंब की लंबाई उसकी लघु अक्ष के आधे के बराबर है तो उसकी उत्केंद्रता। तो जब भी ऐसा क्वेश्चन आए तो हम a is greater than b he let करके चलेंगे कि एलिप्स ऐसा ही दिया गया है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, नाभिलंब क्या होता है, नाभिलंब की लंबाई two b square upon a जब ए is greater than B होता है, और लघु अक्ष क्या हो जाएगा टू बी। अच्छा कह रहा है नाभिलंब इस लघु अक्ष के आधे के बराबर है तो इसको आधा कर देंगे, भाई नाभिलंब आधे के बराबर है तो लघु अक्ष को अभी आधा कर देंगे, दोनों बराबर हो जाएंगे तो क्या आ जाएगा आपका, यहाँ से बी बी कैंसिल हो जाएगा तो आ जाएगा आपका two b is equal to a. अब आपको इसेंट्रिसिटी पूछ रहा है, इसेंट्रिसिटी बराबर मैंने अभी बताया वन माइनस छोटी अपान बड़ी। अच्छा एक सेकेंड, टू बी बराबर ए आया था आपका, मतलब two b is equal to a आया। तो अब लगाएंगे इसेंट्रिसिटी, इसेंट्रिसिटी मैंने कहा ई बराबर अंडर रूट वन माइनस छोटी क्या है बी, बी की वैल्यू नहीं दिया, मतलब b square upon a square होता है, ऐसे लिख सकते हैं आप। अच्छा ए की वैल्यू आपको दिया गया है टू बी, तो यहाँ पे रख देंगे, रखेंगे तो क्या आ जाएगा four b square, b square से बी स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा और क्या आ जाएगा आपका root three upon two, eccentricity आपको फाइंड हो गई, तो C is the correct one. बस आपको जो कंडीशन कह रहा था आपको पता रहना चाहिए A is greater than B में, और आपको कॉन्सेप्ट की क्लास में अच्छे से बताया गया है कि इसेंट्रिसिटी मतलब A is greater than B में लेटेस्ट रेक्टम क्या होता है two b square upon a, और लेंथ मतलब में आ, आ, ये क्या हो जाएगा लघु अक्ष टू बी, और यहाँ पे रख के सॉल्व कर देंगे तो आपका आ जाएगा रूट थ्री अपॉन टू। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। अच्छा ये आपको बस कंडीशन पूछ रहा है कि इसेंट्रिसिटी की कंडीशन क्या होती है, तो पूरा मैं डिराइव यहाँ पे कर देता हूँ। जब delta is not equal to zero और होता है कि एच स्क्वायर minus A B A B is less than zero और इसेंट्रिसिटी क्या होती है? ज़ीरो से ई के मतलब ई की क्या वैल्यू होती है? ज़ीरो और एक के बीच में होता है। ज़ीरो से बड़ा और एक से छोटा होता है। यही होता है इसेंट्रिसिटी। ओके, चलिए हम नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन क्या है देख लेते हैं। नेक्स्ट पे चलते हैं तो इसमें ऑप्शन आपका कौन सा हो जाएगा? B is the correct one. Next पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है? अच्छा, वही वाला कंडीशन आपको इसमें भी पूछ रहा है कि जब मान लीजिए कोई आ, बस यहाँ पे आपको दिया क्या गया है, बी बड़ा है ए से, और कह रहा है मान लीजिए कोई एक पॉइंट है एलिप्स पे और उसको फोकस से मिलाने पर उनका सम क्या होगा, जो डिस्टेंस होगा, तो क्या होता है length of major axis. Major कौन सा है? बी, तो मेजर एक्सिस क्या हो जाएगा? Two B. B is the correct, मतलब बी इज ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। बस लेंथ ऑफ मेजर एक्सिस होता है, बट आप बस आपको उसमें देखना होगा कौन सा मेजर बन रहा है। इसमें मेजर बी बन रहा है, अगर ए बनता होता तो हम टू ए करते, बट यहाँ पे बी बन रहा है तो टू बी हमने कह दिया। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है देख लेते हैं। अब आपको क्या फाइंड करने के लिए कह रहा है कि आपको नाभिलंब की लंबाई मतलब length of latus rectum find करने के लिए कह रहा है। अच्छा, इसके लिए आप क्या करेंगे, सबसे पहले इक्वेशन बनाएंगे क्योंकि हमें पता करना होगा कौन सा बड़ा है। अगर आ, देख लेते हैं कौन सा आता है, तो एक्स स्क्वायर अपॉन यहाँ पे नाइन आ जाएगा, वाई स्क्वायर अपॉन फाइव आ जाएगा, is equal to one. मतलब क्या बना, A is greater than B. अच्छा, इस वाले कंडीशन में क्या होता है, two B square upon A होता है लेंथ ऑफ लेटस रेक्टम। अच्छा, तो जब लेंथ ऑफ लेटस रेक्टम आपको पता चल गया, आप वैल्यू आप पुट करिए, टू बी स्क्वायर मतलब फाइव अपॉन थ्री आ जाएगा, मतलब आपका कुल मिला के कितना आंसर आ जाएगा, टेन अपॉन थ्री आ जाएगा। ऑप्शन आपका कहीं मैच कर रहा है, B is the correct one. बस यही आपको मेथड आपको अपनाना था। A is greater than B में length of latus rectum two B square upon eight, ten upon three आ जाएगा राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा देख लेते हैं। कह रहा है आपको क्वेश्चन में कि एक दीर्घ वृत्त में नाभियों के बीच की दूरी दी गई है। क्या होती है एलिप्स में, डिस्टेंस बिटवीन डायरेक्ट्रिक्स क्या होता है, सॉरी फोकस क्या होता है, नाभियों के बीच में दूरी क्या होता है, टू ए ई होता है, जो कि सिक्स दिया गया है, और लघु अक्ष आपको कहा है एट है, तो A is greater than B ही मानेंगे हम यहाँ पे भी, और लघु अक्ष मतलब two B is equal to eight. अब आपको इलिप्स पूछ रहा है तो बी की वैल्यू यहाँ से फाइंड कर लेते हैं। बी की वैल्यू आ गई फोर और यहाँ से ए ई बराबर क्या आ जाएगा थ्री। अब आप लगाएंगे ई की वैल्यू फाइंड करेंगे, ई बराबर क्या होता है, under root one minus B square upon A square, B square upon A square यही होता है। अच्छा, ई स्क्वायर बराबर क्या आ जाएगा, वन माइनस बी स्क्वायर मतलब सिक्सटीन। ए की वैल्यू यहाँ से फाइंड कर लेंगे, ए की वैल्यू क्या आ जाएगा थ्री अपॉन ई मतलब नाइन, नाइन अपॉन ई करेंगे तो ई स्क्वायर ऊपर चला जाएगा। अच्छा यहाँ से हम इस साइड कर देते हैं तो क्या आ जाएगा? Twenty five e square upon nine is equal to one. तो ई की वैल्यू क्या आ जाएगी? Nine upon twenty five, sorry e square की वैल्यू, तो ई की वैल्यू रूट में कर देंगे, थ्री अपॉन फाइव आ जाएगा। यही आपका राइट आंसर आ जाएगा, मतलब C is the correct one. Okay, बस ये आपको वैल्यू रखनी थी, टू ए ई की वैल्यू दी थी और टू बी की वैल्यू दी थी, उसके बाद ELLIPSE का कंडीशन लगाना था, आपका आंसर आ जाता थ्री बाई फाइव, मतलब B C is the correct one. चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है देख लेते हैं। अच्छा, अब आपको कह रहा है नाभियों की बीच की दूरी फाइंड कीजिए, तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले ELLIPSE फाइंड करना और सॉरी इसेंट्रिसिटी फाइंड करना होगा, क्योंकि नाभि नाभि के बीच की दूरी क्या होती है, टू ए ई होती है या टू बी ई होती है। अब अच्छा, इसमें आपको क्या फाइंड करना होगा, पहले सबसे पहले इक्वेशन बनाना होगा। तो इक्वेशन क्या बनेगा, एक्स स्क्वायर अपॉन नाइन और y square upon five is equal to one. क्या बना आपका, a is greater than b, a is greater than b में डिस्टेंस बिटवीन फोकस क्या होता है, टू ए ई होता है। ई की वैल्यू अब फाइंड करेंगे, इसेंट्रिसिटी मैंने क्या कैसे फाइंड करेंगे, वन माइनस छोटी अपॉन बड़ी, छोटी इसमें क्या है फाइव है अपॉन नाइन, तो क्या आ जाएगा फोर अपॉन नाइन, मतलब टू अपॉन थ्री आ जाएगा इसेंट्रिसिटी। अच्छा, यहीं पे आप वैल्यू पुट कर देंगे, two into two upon three, e की वैल्यू सॉरी ई की वैल्यू आ गई, ए की वैल्यू क्या है यहाँ पे थ्री, तो इससे कैंसिल हो जाएगा, तो राइट आंसर आपका कौन सा आ जाएगा, four is the correct one, मतलब बी आपका राइट हो जाएगा। ओके, तो चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न पे, हमारा क्या है नेक्स्ट क्वेश्चन। इसमें आपको लेंथ ऑफ लेटस रेक्टम पूछ रहा है। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि क्या है, A is greater than B है या B is greater than A, तो A B is greater than A है। अच्छा, तो इसमें क्या होता है, two A square upon B होता है लेंथ ऑफ लेटस रेक्टम। अच्छा, two A square upon B, तो टू ए स्क्वायर की वैल्यू थर्टी सिक्स, बी की वैल्यू क्या आ जाएगी सेवन, तो सेवेंटी टू अपॉन सेवन आ जाएगा, मतलब B is the correct one आपका हो जाएगा। ओके, अच्छा, A is greater than B होता है तो लेंथ ऑफ लेटस रेक्टम क्या आता है, two B square upon A आता। ओके, ये आपको याद रहना चाहिए। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है। अब आपको कह रहा है कि इक्वेशन में दिया गया है कि एक फोकस दिया गया है और इसेंट्रिसिटी दिया गया है, तो ऐसे क्वेश्चन में क्या करेंगे, क्वेश्चन में आपको इक्वेशन मत फाइंड कीजिए, सबसे पहले आप देख लीजिए A is greater than B, क्योंकि फोकस क्या कहाँ पे बन रहा है, ए ई कामा जीरो, मतलब A is greater than B बनेगा। तो ए और बी में ए कहाँ पे बड़ा है देख लेते हैं, ए इसमें छोटा है तो ये तो होगा नहीं, और ये बनेगा, ये बड़ा है और ये वाला भी बड़ा है, A is greater than B होना चाहिए, इसमें तो छोटा आ रहा है, ये छोटा है ये बड़ा है, तो ये तो बनेगा नहीं, ए और डी तो ऐसे ही कैंसिल हो गए। अब आपको इसेंट्रिसिटी दोनों में फाइंड कर लेनी है, आपका आंसर आ जाएगा। इसेंट्रिसिटी क्या होता है ELLIPSE का, रूट में वन माइनस छोटा अपॉन बड़ा, छोटा ये ये वाला करेंगे, पहले ये वाला चेक कर लेते हैं, छोटा करेंगे तो सिक्सटीन अपॉन ट्वेंटी फाइव, मतलब आ जाएगा आपका नाइन, रूट में नाइन अपॉन ट्वेंटी फाइव, और यहाँ पे थ्री अपॉन फाइव, मतलब ये तो कैंसिल हो जाएगा, ये तो होगा नहीं।
तो आपका राइट आंसर क्या आ जाएगा? बी। अच्छा ये वाला भी चेक कर लेते हैं, इसेंट्रिसिटी यही आ रहा है कि नहीं। तो क्या आ जाएगा? वन माइनस छोटा अपन मतलब छोटा क्या आ जाएगा? नाइन, और बड़ा वाला क्या आ जाएगा? ट्वेंटी फाइव, मतलब रूट में क्या आ जाएगा? सिक्सटीन अपॉइंट ट्वेंटी फाइव, मतलब इसको ओपन करेंगे तो क्या बनेगा? फोर अपॉन फाइव। यही वाला, यही इसेंट्रिसिटी दिया गया तो B is the correct one हो जाएगा आपका। ये ये तीनों तो वैसे ही दो कैंसिल हो गए थे पहले, ये वाला भी कैंसिल हो गया। आपको इसमें इक्वेशन नहीं फॉलो, अगर आप इक्वेशन करेंगे तो भी बनेगा, बट आपको जल्दी सॉल्व करना होगा कि जल्दी हमारा क्वेश्चन कैसे सॉल्व हो जाए। ओके, चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है? अब आपको कह रहा है क्वेश्चन में इलिप्स की स्पर्श रेखा दी गई है। अच्छा, कंडीशन ऑफ टेंजेंसी क्या होता है इलिप्स में? C square is equal to A square M square plus B square होता है, यही होता है। अच्छा, यहाँ से हम ए और एम की वैल्यू दी गई है, सी स्क्वायर बराबर पूछा है तो सी स्क्वायर बराबर A square M square B square की वैल्यू क्या आ जाएगा, मतलब ए स्क्वायर की वैल्यू क्या आएगी यहाँ पे, यहाँ से इसको इरेज कर देते हैं पहले, ए स्क्वायर बी स्क्वायर की वैल्यू फाइंड कर लेते हैं। ए स्क्वायर की वैल्यू मतलब इससे डिवाइड कर दीजिए आप, तो इक्वेशन क्या बनेगा? X square upon six y square upon three is equal to one. A square की वैल्यू सिक्स आ गई और बी स्क्वायर की वैल्यू थ्री आ गई। अब वैल्यू आप यही इक्वेशन में पुट कर दीजिए तो क्या बनेगा? C square is equal to six M square plus three, यही आपका इक्वेशन बनेगा। तो कौन सा ऑप्शन हो जाएगा? D is the correct one. Okay, now next पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है देख लेते हैं। बस आपको कंडीशन ऑफ टेंजेंसी पता रहनी चाहिए। अच्छा, यहीं पे आपको मैं बता दे रहा हूँ, हाइपरबोला में बस यहाँ पे माइनस हो जाता है। हाइपरबोला और एलिप्स दोनों सेम होते हैं। अभी हाइपरबोला पे भी हम चलेंगे तो बात करेंगे वहाँ पे। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है? अच्छा, आपको बस बताना है, कह रहा है एक समीकरण दिया गया आपको, क्या कह रहा है ये आ, किसको डिनोट करता है। तो इसके लिए आपको सबसे पहले पता रहना चाहिए delta is not equal to zero और h square minus a b अगर लेस देन जीरो आ जाए तो इलिप्स होता है, और अगर h square is equal to a b आ जाए तो पैराबोला होता है, और h square minus a b is greater than zero आ जाए तो क्या होता है? हाइपरबोला होता है। और रेक्टेंगुलर हाइपरबोला के लिए कंडीशन तो अभी एच स्क्वायर यहीं पे बताते हैं, h square minus a b is greater than zero और ए प्लस बी बराबर जीरो होता है रेक्टेंगुलर हाइपरबोला में। बट हम इलिप्स का चेक कर लेते हैं, इलिप्स शायद हो सकता है तो यही वाला चेक करते हैं। यहाँ से एच की वैल्यू फाइंड करेंगे तो टू एच बराबर क्या आ जाएगा? माइनस थ्री, एच की वैल्यू क्या आ जाएगा आपका? माइनस थ्री अपॉइंट टू। अब वैल्यू इक्वेशन में पुट कर दीजिए तो यहाँ पे क्या आ जाएगा? Nine upon four minus a b से करेंगे तो यहाँ से ए बी मतलब फोर मतलब टेन आ जाएगा, ए की वैल्यू ये है और बी की वैल्यू फाइव है, और तो ये इसका इक्वेशन जब हम सॉल्व करेंगे तो क्या बनेगा? लेस देन जीरो बनेगा। तो ये इलिप्स को डिनोट कर रहा है क्योंकि यहाँ माइनस आएगा ना, fourteen minus fourteen plus nine.
फोर्टी प्लस नाइन तो आ जाएगा, ये माइनस में आएगा तो इलिप्स हो जाएगा, B is the correct one. चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है देख लेते हैं। अच्छा, अब आपको कह रहा है फोकस बताइए। फोकस के लिए सबसे पहले हमें चेक करना होगा कौन सा फॉलो होगा। तो सबसे पहले इक्वेशन बनाते हैं, तो यहाँ से डिवाइड करेंगे तो क्या आ जाएगा, एक्स स्क्वायर अपॉन इसे डिवाइड करेंगे तो आई थिंक नाइन टाइम्स आएगा, ये नाइन टाइम्स आएगा। और इसको ऐसे ही रहने देते हैं, सेकंड वाले को ऐसे ही रहने दें क्योंकि ये डिवाइड होगा नहीं, पॉइंट में जाएगा, तो इसको ऐसे ही रहने देते हैं, twenty five point thirty six आ जाएगा। अच्छा, तो मतलब यहाँ से अगर डिवाइड करेंगे तो कितनी टाइम्स आएगा, तीन सेवन टाइम्स आएगा, मतलब बी छोटा होगा ए बड़ा होगा, A is greater than B बनेगा ये इक्वेशन। अच्छा, A is greater than B में क्या बनता है focus, plus minus A E comma zero, second वाला जीरो होना चाहिए, तो ये कंडीशन फॉलो हो रही है और ये वाला फॉलो हो रहा है, ये दोनों तो कैंसिल हो जाएंगे क्योंकि सेकंड पे जीरो होना चाहिए वाई एक्सिस पे। अच्छा, ये दोनों अब चेक कर लेते हैं, इलिप्स निकालते हैं, इसेंट्रिसिटी निकालते हैं, सॉरी इसेंट्रिसिटी क्या आ जाएगा, रूट में वन माइनस छोटा, छोटा क्या है दो सौ पच्चीस अपॉन छत्तीस, और बटे बड़ी वाली करेंगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा नाइन, भाई यहाँ से नाइन आएगा। अच्छा, इसको अब डिवाइड करते हैं तो क्या आ जाएगा, ट्वेंटी फाइव टाइम्स आएगा। अच्छा, इसको जब घटाएंगे तो क्या आ जाएगा, रूट में इलेवन अपॉन थर्टी सिक्स, ई की वैल्यू क्या आ जाएगी, रूट इलेवन अपॉन सिक्स। अब यही वाली वैल्यू यहाँ पे पुट कर देते हैं तो क्या आ जाएगा आपका, ए की वैल्यू थ्री है तो plus minus three into root में eleven upon six comma zero, यहाँ से क्या आ जाएगा, फोकस का क्या आ जाएगा आपका, root eleven upon two comma zero, यही आपका फोकस आ जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, ए, बी गलत हो जाएगा आपका, A is the correct one. Okay, चलिए नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है क्या क्या है देख लेते हैं। अब आपको कह रहा है कि ये दिया गया आपको, दो नाभि दी गई हैं और उत्केंद्रता दिया गया है और आपको दीर्घवृत्त का समीकरण पूछ रहा है। तो नाभि मतलब ए पे दिया गया है तो आपको क्या बनेगा, A is greater than B बनना चाहिए। अच्छा, सबको इक्वेशन में आप सॉल्व करिए, यहाँ पे बनेगा नाइन नीचे आएगा फाइव आएगा तो A is greater than B ये फॉलो हो रहा है, और यहाँ पे फाइव आ जाएगा ये फॉलो नहीं होगा, और यहाँ पे टेन आएगा और यहाँ पे क्या आ जाएगा एट्टीन आएगा, तो ये वाला भी फॉलो नहीं हो रहा है, ये वाला फॉलो होगा, तो दो इक्वेशन तो वैसे ही कैंसिल होगा क्योंकि A is greater than B बनना चाहिए। जब हम X square upon A square का यही वाला फॉलो कराएंगे तो A is greater than B बनना चाहिए, जिसमें दो बन नहीं रहे हैं, ए और सी बन रहा है। अब आप इलिप्स निकालेंगे, इलिप्स जिसमें दो अपॉन मतलब टू बाई थ्री आ जाएगा वही हम राइट करेंगे। तो इलिप्स के लिए का क्या करेंगे, one minus B square upon A square या छोटी अपॉन बड़ी, यही होता है। तो सबसे पहले पहला वाला चेक कर लेते हैं, जब हम इस वाले इक्वेशन को बनाएंगे तो क्या बनेगा, एक्स स्क्वायर अपॉन नाइन तो Y square upon five is equal to one, तो वन माइनस छोटा अपॉन बड़ा तो क्या आ जाएगा फोर अपॉन नाइन रूट में क्या आ जाएगा, टू बाई थ्री। फर्स्ट ही इक्वेशन राइट कर रहा है तो ये वाला वैसे भी गलत हो जाएगा, तो फर्स्ट आपका राइट हो जाएगा, A is the correct one, क्योंकि दो ऑप्शन तो सही हो नहीं सकते। अच्छा, इसको भी चेक करेंगे तो ये वाला गलत ही आएगा, तो A is the correct one. बस आपको यही फाइंड करना होगा कि आपका क्वेश्चन जल्दी से जल्दी कैसे आपका आंसर आ जाए, तो ये वाला आप कंडीशन अप्लाई कराएंगे तो जल्दी से आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है देख लेते हैं। अच्छा, इसमें आपको कह रहा है क्वेश्चन में कि एक दीर्घवृत्त दिया गया है और उस पर एक पॉइंट स्थित है, कोई भी मान लीजिए उस पर पॉइंट है और फोकस जो मिलाएंगे उनका सम क्या होता है, लेंथ ऑफ मेजर एक्सिस होता है। तो मेजर एक्सिस क्या है इसमें, A is greater than B है कि B is greater than A है, तो B is greater than A है, तो मेजर एक्सिस क्या आ जाएगा, टू बी आएगा। अच्छा, तो बी की वैल्यू जब हम यहाँ से फाइंड करेंगे तो क्या आ जाएगा, सिक्स, मतलब थ्री आएगा, थ्री से मल्टीप्लाई कराएंगे टू को तो सिक्स आएगा, तो बी इज ग्रेटर मतलब आपका बी ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, अब आपको दिया क्या गया है इक्वेशन में, फोकस दिया गया है आपको और डायरेक्ट्रिक्स दी गई है। फोकस दिया गया है plus minus A E comma zero, मतलब बनेगा किस पे, A is greater than B पे। तो ऐसे ही ऑप्शन में आप चेक कर लीजिए कि किस में बड़ा बन रहा है, क्योंकि इक्वेशन पूछा है ELLIPSE का, तो A is greater than B होना चाहिए, तो ये वाला कैंसिल हुआ, ये वाला राइट है, ये कैंसिल हुआ, ये वाला राइट है, ए बड़ा होना चाहिए बी से, तो ये तो छोटा है, बी ए, ए छोटा है, तो ये वाला कैंसिल हो जाए, ए भी छोटा है इसमें तो कैंसिल हो जाए। दो ऑप्शन आपके अभी बचे हैं। आप, आप चेक करिए कि, आ, और इसेंट्रिसिटी क्या, सॉरी डायरेक्ट्रिक्स क्या होता है, x is equal to two A upon E होता है, A is greater than B के कंडीशन में। अच्छा, अब आप फॉलो करा दीजिए इसमें कि आप, आ, आप इसेंट्रिसिटी फाइंड कर लीजिए। इसेंट्रिसिटी जब फाइंड करेंगे तो वन माइनस इसमें वाले वाले में फाइंड करेंगे तो क्या बनेगा, बी छोटा अपॉन बड़ा, और यहाँ से जब रखेंगे तो क्या आ जाएगा, twenty five upon thirty six, मतलब फाइव अपॉन सिक्स। इसेंट्रिसिटी आपको फाइंड हो गई। अब वैल्यू यहाँ पे पुट कर दीजिए, देखिए इसेंट्रिसिटी आपका थर्टी सिक्स अपॉन फाइव बन रहा है कि नहीं। तो यहाँ पे जब हम पुट करेंगे तो टू इंटू ए की वैल्यू सिक्स है अपॉन यहाँ पे रखेंगे फाइव इंटू सिक्स ऊपर चला जाएगा तो क्या आ जाएगा, तो आपका आ जाएगा सेवेंटी टू अपॉन फाइव। तो ये तो बनेगा नहीं, यही वाला बनेगा, तो ये कैंसिल हो जाएगा, ये वाला बनेगा, ये वाला भी चेक कर लेते हैं एक बार, वन माइनस छोटा अपॉन बड़ा, तो यहाँ से क्या आ जाएगा फाइव अपॉन थर्टी सिक्स। यहाँ से करेंगे तो क्या बनेगा आपका, यहाँ से ई की वैल्यू हमने सही रखा है ना। तो अच्छा यहाँ पे एक चेक, ये चेक कर लीजिए ना, plus minus a comma zero, इससे भी चेक कर सकते हैं। प्लस माइनस ए की वैल्यू क्या है सिक्स, और यहाँ पे रखेंगे फाइव बाई सिक्स तो ये वाला बनेगा, ये वाला नहीं बन रहा है, ये वाला आपका रॉन्ग ऑप्शन है, तो ये तो नहीं बनेगा। तो ये वाला आपका बन रहा है क्योंकि यहाँ पे plus minus a comma zero बनना चाहिए। तो जब हम यहाँ पे रखेंगे ए की वैल्यू सिक्स है, फाइव बाई सिक्स रखेंगे तो आपका आंसर सही आ जाएगा। अच्छा इसमें वाले में क्या आपको हो रही है, इसेंट्रिसिटी आपको फिर से निकालना होगा क्योंकि यहाँ पे इसेंट्रिसिटी आपको आ रहा है ना, तो इसेंट्रिसिटी यहाँ पे चेक कर लेते हैं। ई की वैल्यू जब निकालेंगे तो क्या आ जाएगा, रूट में one minus eleven upon thirty six. अच्छा फाइव बाई सिक्स आ जाएगा यहाँ पे। जब हम यहाँ पे पुट करेंगे तो ए ए ई कामा ज़ीरो रखेंगे तो यही वाला बनेगा, इसमें बनेगा नहीं क्योंकि आ, अच्छा इसमें भी बन रहा है, इसमें भी बनेगा। तो आप ये वाला निकालेंगे, डायरेक्ट्रिक्स निकालेंगे क्योंकि A is greater than D B है तो आपका टू ए अपॉन ई बनना चाहिए। तो जब हम यहाँ पे रखेंगे टू ए, ए की वैल्यू क्या है सिक्स अपॉन ई होगा। अच्छा मैंने यहाँ पे टू ए अपॉन ई रखेंगे तो टू इंटू ए, ए की वैल्यू क्या है सिक्स, ए की वैल्यू आपको फाइव बाई सिक्स आया तो फाइव बाई सिक्स रखेंगे तो क्या आ जाएगा ऊपर सेवेंटी टू अपॉन फाइव आ रहा है यहाँ पे। ये इक्वेशन आपको गलत दी। अच्छा मैं डायरेक्ट्रिक्स निकाल रहा हूँ क्योंकि ये कह रहा है डायरेक्ट्रिक्स मतलब प्लस माइनस ए ही होना चाहिए, अपॉन ई होना चाहिए ना, ये वाली कंडीशन आपको अप्लाई करने के लिए कह रहा है। डिस्टेंस बिटवीन डायरेक्ट्रिक्स नहीं क्या है, वो डायरेक्ट्रिक्स को पूछा गया है, तो क्या हो जाएगा six upon five by six, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा थर्टी सिक्स अपॉन फाइव, तो तब तो दोनों में बनेगा। तो आपको क्या करना होगा, अब आप यहाँ से क्या करेंगे, डायरेक्ट आप इसको सॉल्व भी कर लेंगे direct. X square upon A square plus Y square upon B square is equal to one. अच्छा ई की वैल्यू आपको क्या आई थी, फाइव बाई सिक्स आई थी। अच्छा ए की वैल्यू आपको निकालनी होगी और बी की वैल्यू निकालनी होगी, जिसमें ए की वैल्यू आपको दिया गया है ए ई बराबर फाइव दिया गया है, और ए की वैल्यू यहाँ से फाइंड कर लेते हैं फाइव बाई सिक्स, ए की वैल्यू क्या आ जाएगी सिक्स, मतलब ए की वैल्यू थर्टी सिक्स आ जाएगी। अब बी की वैल्यू फाइंड कर लीजिए यहाँ से, तो क्या आ जाएगा, A is greater than B है तो B square is equal to A square one minus E square, ऐसे आप फाइंड कर लीजिए। अच्छा ए की वैल्यू दिया गया है आपको थर्टी सिक्स और यहाँ पे करेंगे तो यहाँ पे ई की वैल्यू क्या है? Five by six, twenty five upon thirty six तो क्या आ जाएगा? इलेवन आएगा, बी स्क्वायर की वैल्यू इलेवन आएगी, तो ये वाला रॉन्ग हो जाएगा, B is the correct one. ये थोड़ा सा क्योंकि ये दोनों इक्वेशन सेम आ रहे थे, ए और बी, ए और इसमें भी ए सेम आ रहा था, तो हमने बी की वैल्यू फाइंड कर ली, तो बी की वैल्यू जब फाइंड की तो आपका ऑप्शन कौन सा आ जाएगा? B is the correct one. चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है। अच्छा अब आपको क्या पूछा है क्वेश्चन में, कह रहा है आपको एरिया फाइंड करने के लिए कह रहा है, तो क्या हो जाएगा? पाई ए बी होता है, दीर्घवृत्त का क्षेत्रफल पाई ए बी, ए की वैल्यू यहाँ से फाइंड कर लेते हैं, पाई ए की वैल्यू का क्या करेंगे? One upon four, one upon two आ जाएगा, क्योंकि वह ए स्क्वायर बनेगा तो ए की वैल्यू वन अपॉन टू और बी की वैल्यू वन अपॉन थ्री, तो क्या आ जाएगा? पाई बाई सिक्स आ जाएगा। तो आपका option C is the correct one. Next पे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है देख लेते हैं। अच्छा क्वेश्चन में कह रहा है क्वेश्चन में कि आपको नाभिलंब की लंबाई उसकी लघु अक्ष की एक तिहाई है, तो उसका उत्केंद्रता मतलब इसेंट्रिसिटी आपको फाइंड करना है। तो ऐसे वाले कंडीशन में A is greater than B हम लेट करते हैं, दोनों से लेट करेंगे तो दोनों से भी आएगा, बट ऐसे करेंगे तो एक ही ऑप्शन में आप जल्दी से आप एक ही बार में आप सही कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट मतलब क्वेश्चन में कह रहा है कि नाभिलंब की लंबाई, तो नाभिलंब की लंबाई क्या होती है? Two B square upon A, ऐसे वाले कंडीशन में, और लघु अक्ष क्या हो जाएगा? टू बी, टू टू से कैंसिल, और क्या आ जाएगा? बी बी से कैंसिल, और सॉरी ये यहाँ पे कह रहा है ना एक तिहाई है, तो पहले ऐसे नहीं करेंगे, बराबर नहीं कह रहा है ना, बराबर कहता है तो हम ऐसे कंडीशन लगाते, पहले लिखेंगे two B square upon A और टू बी लिखेंगे यहाँ पे, कह रहा है नाभिलंब जो है लघु अक्ष का एक तिहाई है, तो ये वाला आधा है तो हम इसको भी थर्ड वन थर्ड कर देंगे, अब दोनों बराबर हो जाएंगे, टू टू से कैंसिल हो जाएगा, बी बी से कैंसिल हो जाएगा, तो क्या आ जाएगा? A is equal to three B आ जाएगा। आपको इसेंट्रिसिटी फाइंड करना है, तो इसेंट्रिसिटी क्या होता है? रूट में one minus B square upon A square, A की वैल्यू दी गई है तो नाइन बी स्क्वायर आ जाएगा, यहाँ से कैंसिल हो जाएगा, तो क्या क्या आ जाएगा आपका रूट में eight upon nine, eight upon nine मतलब two root two upon three आ जाएगा। C is the correct one. Okay चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है। क्वेश्चन में आपको दिया गया है फोकस और इसेंट्रिसिटी दिया गया है, और फोकस बन रहा है A is greater than B वाला, क्योंकि ए ई कामा जीरो बन रहा है, तो ए बड़ा होना चाहिए बी से, किसमें किसमें है देख लेते हैं, ये नहीं होगा क्योंकि ये छोटा है, ए बड़ा होना चाहिए, ये भी छोटा है, ये वाला सही है, ये वाला सही है। आप इसेंट्रिसिटी फाइंड कर लीजिए, इसेंट्रिसिटी क्या बनेगा? वन माइनस छोटा अपॉन बड़ा, तो इसमें क्या आ जाएगा? फोर अपॉन सिक्सटी फोर, क्या आ जाएगा? टू अपॉन एट, मतलब वन अपॉन फोर इसी में आएगा, तो ये ये वाला आपका ऑप्शन सही हो जाएगा, ये रॉन्ग हो जाएगा।
चलिए नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, तो इसमें निकालेंगे तो I think four upon twenty four बनेगा ना, क्योंकि twenty four, twenty upon twenty four, four upon twenty four मतलब वन अपॉन सिक्स आ जाएगा, वन अपॉन रूट सिक्स आ जाएगा, तो ये तो नहीं होगा। नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, अच्छा इसमें आपको लेंथ ऑफ लेटस रेक्टम पूछ रहा है। अब आप पहले इक्वेशन बनाएंगे, दोनों को इक्वेशन बनाएंगे x square upon a square y plus y square upon b square का। तो यहाँ से जब डिवाइड करेंगे तो क्या बनेगा, नाइन, और वाई स्क्वायर अपॉन फोर आ जाएगा is equal to one. क्या बना आपका condition, a is greater than b, length of latus rectum क्या होता है, two b square upon a, ऐसे वाले कंडीशन में। तो यहाँ पे वैल्यू पुट कर दीजिए, बी स्क्वायर की वैल्यू फोर दी गई, ए की वैल्यू थ्री आ जाएगी, तो क्या आ जाएगा eight upon three, B is the correct one. चलिए नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है देख लेते हैं। अच्छा अब आपको कह रहा है क्वेश्चन में एक शीर्ष दिया गया है और फोकस दिया गया है। फोकस क्या दिया गया है, फोकस दिया गया है plus minus a comma zero, मतलब a is greater than b होना चाहिए। अब a is greater than b देख चेक कर लीजिए, तो इसमें बन रहा है, इसमें नहीं बन रहा है, इसमें नहीं बन रहा है, इसमें बन रहा है, और फोकस निकालिए अब ए निकालिए आप, तो इसके लिए इसेंट्रिसिटी फाइंड करना होगा। इसेंट्रिसिटी वन माइनस पहला वाला फाइंड करते हैं, छोटा अपान बड़ा, तो क्या आ जाएगा यहाँ पे सोलह upon twenty five, sorry sixteen upon twenty five, और यहाँ पे आ जाएगा फोर अपॉन फाइव। ओके अच्छा अब आप यहाँ पे रखेंगे जब बनेगा, और ए की वैल्यू क्या है यहाँ पे, ए की वैल्यू इस वाले में क्या है फाइव, तो five into four upon five करेंगे तो क्या आ जाएगा plus minus four comma zero, यही वाला ऑप्शन सही होगा, ये वाला तो नहीं बनेगा। तो आपको ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, A is greater than sorry A आपका ऑप्शन सही हो जाएगा। अदरवाइज आप क्या करेंगे, बी की वैल्यू भी फाइंड कर लेंगे, और ए की वैल्यू आपको पता चल गई, ए की वैल्यू आपको फाइव दी गई है यहाँ पे, ए की ए की वैल्यू दी गई है आपको फोर, ए की वैल्यू आपको आ गई तो फोर अपॉन फाइव रखेंगे, ए की वैल्यू आपको आ जाएगी, ए की वैल्यू आ जाएगी फाइव, और बी की वैल्यू यहाँ से फाइंड करेंगे, a is greater than b है तो क्या कंडीशन लगाएंगे, b square is equal to a square one minus e square, a square करेंगे तो twenty five, one minus e square की वैल्यू क्या करेंगे सिक्सटीन अपॉन ट्वेंटी फाइव, तो क्या आ जाएगा यहाँ पे twenty five into nine upon twenty five, इससे कैंसिल हो जाएगा तो बी स्क्वायर की वैल्यू क्या आ जाएगी नाइन। ऐसे भी आप कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, अच्छा अब आपका क्या शुरू हो गया, हाइपरबोला। हाइपरबोला के लिए फर्स्ट कंडीशन ही पूछा है कि हाइपरबोला और रेक्टेंगुलर हाइपरबोला का जो वन अपॉन स्क्वायर होता है वो क्या होता है, ये आपको पता ही रहना चाहिए। रेक्टेंगुलर और हाइपरबोला जब ऐड करते हैं तो क्या बनता है, सॉरी जो कंजुगेट वाले होते हैं, कंजुगेट और ट्रांसवर्स वाले जो इसेंट्रिसिटी होती है दोनों को जब ऐड करते हैं तो वन बनता है स्क्वायर करके, वन अपॉन स्क्वायर, तो ये क्या हो जाएगा एक, B is the correct one हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, अच्छा, क्वेश्चन में आपको क्या फाइंड करने के लिए कह रहा है कि आपको एक लाइन दी गई है और हाइपरबोला का इक्वेशन दिया गया है, आपको कंडीशन ऑफ टेंजेंसी पूछ रहा है। तो कंडीशन ऑफ टेंजेंसी हाइपरबोला में क्या, सॉरी हाँ, हाइपरबोला में क्या होती है, C square is equal to A square M square minus B square, यही होता है। अच्छा, अब यहाँ से हमें ए, ए, ए की वैल्यू एम, बी की वैल्यू तो दी नहीं गई है, सी और एम की वैल्यू हम यहाँ से फाइंड करते हैं। तो इक्वेशन पहले ये बनाएंगे, तो क्या बनेगा, M Y is equal to minus L X minus N, M को डिवाइड कर देंगे तो क्या आएगा, minus L upon M X minus N upon M. ये क्या हो जाएगा, ये सी हो जाएगा, ये सॉरी ये एम हो जाएगा, ये सी हो जाएगा, एम एक्स प्लस सी होता है तो ये एम हो जाएगा, ये सी हो जाएगा। अब यही वैल्यू आप यहाँ पे पुट कर दीजिए, जब यहाँ पे पुट करेंगे तो क्या बनेगा, N square upon M square is equal to A square L square upon M square minus B square. यहाँ से मल्टीप्लाई करा देंगे तो क्या बनेगा, N square is equal to A square L square minus B square M square, यही आ जाएगा। कौन से ऑप्शन में बन रहा है, A square L square minus B square M square equal to N square, B is the correct one. बस आपको कंडीशन ऑफ टेंजेंसी अगर पता रहे तो आप सॉल्व कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्या हो जाएगा, अच्छा इसमें आपको पूछ रहा है कि इक्वेशन दिया गया है और आयताकार अतिपरवलय को ये कह रहा है निरूपित करता है, मतलब रेक्टेंगुलर हाइपरबोला। अच्छा रेक्टेंगुलर हाइपरबोला की कंडीशन मैंने बताया अभी क्या होता है, H square minus A B is greater than zero and A plus B is equal to zero. अच्छा A plus B is equal to zero यही वाला लगाएंगे क्योंकि ये तो नहीं दिया गया है, तो जब ये वाला लगाएंगे हम तो क्या बनेगा, five plus lambda is equal to zero, तो लैम्डा की वैल्यू क्या आ जाएगा आपका माइनस फाइव, मतलब C is the correct one. चलिए नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है देख लेते हैं। अच्छा अब आपको क्वेश्चन में कह रहा है कि ऐसा इक्वेशन दिया गया है, ऐसा वाला जब इक्वेशन आ जाए, अच्छा दो इक्वेशन बनते हैं, X square upon A square minus Y square, hyperbola में यही ध्यान देते हैं हाइपरबोला, ये क्या होता है ट्रांसवर्स एक्सिस होता है, ट्रांसवर्स पे बनता है, और ये वाला क्या होता है X square upon A square minus Y square upon B square is equal to minus one, तो ये कंजुगेट वाला होता है। कंजुगेट वाले में इसेंट्रिसिटी कैसे फाइंड करते हैं, क्योंकि कंजुगेट वाले में, अच्छा इसको हम एज्यूम ऐसे कर लेते हैं इज ग्रेटर देन बी, हालांकि ऐसा होता नहीं है बट सॉल्व करने के लिए आपको ऐसा एज्यूम करना पड़ेगा। और इसमें क्या बनेगा, A is greater than B बन रहा है, इसमें B is greater than B मान लेते हैं हम, तो यहाँ पे क्या बनेगा आपका, जब B is greater than A बनेगा तो हम इसेंट्रिसिटी वाला फॉर्मूला लगाएंगे, क्या बनता है A square is equal to B square, यहाँ पे हो जाएगा ई स्क्वायर माइनस वन, क्योंकि ELLIPSE क्या होता, सॉरी इसेंट्रिसिटी क्या होती है हाइपरबोला में, एक से बड़ी होती है। तो अब यहाँ पे वैल्यू आप पुट करेंगे, जब यहाँ पे रखेंगे तो ए स्क्वायर, इसको पहले इक्वेशन को बना देते हैं, तो एक्स स्क्वायर अपॉन फोर आ जाएगा, minus y square upon three is equal to minus one, यही वाला इक्वेशन बनेगा। अब वैल्यू आप यहाँ पे रखेंगे तो ए स्क्वायर की वैल्यू फोर दी गई है, बी स्क्वायर की वैल्यू थ्री दी गई है, इसेंट्रिसिटी आपको पूछा गया है, तो four upon three is equal to E square minus one, तो क्या आ जाएगा E square is equal to seven upon three, तो ई की वैल्यू क्या आ जाएगा आपका रूट में सेवन अपॉन थ्री। तो कौन सा आपका ऑप्शन सही हो जाएगा, A is the correct one. बस आपको यही ध्यान देना होगा कि अगर ट्रांसवर्स और कॉन्जुगेट आपको बहुत अच्छे से पता रहना चाहिए कि ट्रांसवर्स कब बनेगा, कॉन्जुगेट कब बनेगा, तभी आप सॉल्व कर सकते हैं, अदरवाइज आप फंस सकते हैं क्योंकि कभी प्लस माइनस में दिक्कत हो जाएगा। अच्छा, ये आपको ट्रांसवर्स ये वाला बनता है, कॉन्जुगेट ये वाला बनता है। बस आपको क्या ध्यान देना है, इसके लिए मैं एक ट्रिक बता देता हूँ इसको याद करने की। जो बड़ा हो, जो बड़ा हो, मान लीजिए ए बड़ा है और बी बड़ा है, जो बड़ा हो वही ब्रैकेट के पास होता है। ये बी बड़ा है इसमें तो बी ब्रैकेट के पास है, अगर ए बड़ा होता है तो ए ब्रैकेट के पास होता है। इसको याद करने के लिए आसान सी ये, ये ट्रिक है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा देख लेते हैं। अच्छा, इसमें आपको बस कंडीशन पूछा है कि हाइपरबोला का कंडीशन क्या होता है। तो हाइपरबोला का कंडीशन क्या होता है, delta is not equal to zero and h square minus a b is greater than zero, और इसेंट्रिसिटी क्या होती है, एक से बड़ी होनी चाहिए। तो कौन सा ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, B is the correct correct हो जाएगा आपका। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा। अच्छा, इसमें आपको क्या पूछा है क्वेश्चन में, रेक्टेंगुलर हाइपरबोला का कंडीशन पूछा है। तो रेक्टेंगुलर हाइपरबोला क्या होता है, delta is not equal to zero और h square minus a b is greater than zero, a plus b is equal to zero. यहाँ पे ये ध्यान देंगे कि इसेंट्रिसिटी इसका रूट टू होता है, ये पूरा कंडीशन होती है रेक्टेंगुलर हाइपरबोला की। तो कौन सा बन रहा है, x h square is greater than b a b होना चाहिए, तो यही वाला बन रहा है, ए ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है देख लेते हैं। अच्छा, आपको क्वेश्चन में क्या दिया गया है कि अतिपरवलय की उत्केंद्रता दी गई है, इसेंट्रिसिटी हाइपरबोला का दिया गया है और कंजुगेट का आपको पूछ रहा है। तो इसके लिए आपको फर्स्ट क्वेश्चन को पता रहे, जो फर्स्ट क्वेश्चन था वही वाला है, one upon e square one upon e dash square, दोनों का स्क्वायर करेंगे वन वन अपॉन करके तो एक होता है, जिसमें हाइपरबोला का दिया गया है आपको, तो यहाँ पे रखेंगे तीन आ जाएगा, plus one upon e dash square, इसको फाइंड करना है तो यहाँ पे आएगा क्या हो जाएगा, one upon e dash square one minus one upon three मतलब टू बाई थ्री, तो ई डैश स्क्वायर क्या आ जाएगा three upon two, e dash क्या आ जाएगा आपको रूट थ्री अपॉन टू, यही आपको फाइंड करना था। तो ये इक्वेशन जिसको पता होगा आसानी से आप सॉल्व कर सकते हैं। तो C is the correct one हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है।
अच्छा, आपको क्या पूछा है कि नाभिलंब की लंबाई बताइए, और यहाँ पे देखेंगे यही माइनस से पहचानेंगे क्योंकि इसमें ए और बी नहीं दिया रहता है। हालांकि मैंने उसमें एज्यूम करने के लिए बता दिया है, बट इसमें होता नहीं है। जब माइनस दिया गया होता है तो वो कॉन्जुगेट वाले पे बनता है, मतलब वाई एक्सिस पे बनता है हाइपर, हाइपरबोला। तो इस वाले कंडीशन में क्या होता है, इसको याद करने के लिए आपको ELLIPSE से मैच करने के लिए मैंने कहा था बी इज ग्रेटर देन ये याद करेंगे तो क्या बनेगा भाई, उसमें ये ए इज ग्रेटर देन बी होता है तो क्या बनता है, two A square upon B बनता है, sorry two B square upon A बनता है, और इसमें क्या बनेगा two A square upon B आ जाएगा। तो कौन सा आपका सही हो जाएगा, two A square upon B होना चाहिए। यहाँ पे थोड़ा मेंशन करेंगे two A square upon B देना चाहिए था इसको, तो ये वाला बी स्क्वायर दे दिया ना, यहाँ पे बी होना चाहिए, ए आपका सही हो जाएगा। ओके, यही आपको ध्यान देना है कि प्लस माइनस अगर होता है तो उसमें लेंथ ऑफ जो लेटस रेक्टम होगा वो क्या हो जाएगा, two A square upon B, क्योंकि उसमें two B square upon A होता है जो A is greater than B बनता है। हालांकि होता नहीं है, बट इसको याद करने के लिए ये एक कॉन्सेप्ट आपको याद रहे कि, कि हमें मैच करना है किसमें, ELLIPSE में मैच करना है। ELLIPSE का हमने याद किया है, A is greater than B होता है, two two A square upon B बनता है, sorry two square two B square upon A बनता है, और यहाँ पे A B is greater than A बन रहा है तो two A square upon B आ जाएगा। इसमें दिया नहीं गया तो यहाँ पे बना लेंगे। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है। अब आपको दिया क्या गया है कि अतिपरवलय के नाभिलंब की लंबाई दी गई है आपको, तब उत्केंद्रता फाइंड करनी है। अच्छा, इसमें आपको क्या करना होगा, A is greater than B बन रहा है तो क्वेश्चन में क्या करना होगा, सबसे पहले भाई A is greater than B में तो नाभिलंब की लंबाई क्या होगी, two B square upon A, और यहाँ पे रख देंगे नाइन बाई फोर आ जाएगा। अच्छा, अब यहाँ से बी की वैल्यू आप फाइंड कर सकते हैं या तो, तो क्या आ जाएगा, B square is equal to क्या आ जाएगा, B square is equal to nine by four A आ जाएगा। अच्छा, अब आपको यहाँ से क्या करना होगा, सॉरी यहाँ पे टू है ना, यहाँ पे टू है तो यहाँ से टू मल्टीप्लाई होगा जाएगा, यहाँ पे टू है तो क्या आ जाएगा, B square upon A is equal to nine by four, ये आ गया। या तो यहाँ से बी स्क्वायर की वैल्यू निकाल लीजिए क्योंकि बी स्क्वायर इसमें दिया नहीं गया, नाइन बाई फोर ए दिया गया है तो ये आ गया। अच्छा, इसेंट्रिसिटी क्या है, A is greater than B के लिए मैंने अभी भी बताया क्या होता है, जो बड़ा होता है वो ब्रैकेट के पास जाता है, और हाइपरबोला है तो क्या हो जाएगा ई स्क्वायर माइनस वन। अब यहाँ पे रख दीजिए nine by four A is equal to A square E square minus one, को इरेज कर देते हैं।
तो ई स्क्वायर माइनस वन ये बनेगा, ए से कैंसिल हो जाएगा, बचेगा क्या यहाँ पे ए, ए की वैल्यू आपको सिक्सटीन दी गई है, तो मतलब सॉरी ए स्क्वायर की वैल्यू सिक्सटीन दी गई, ए की वैल्यू फोर आ जाएगा यहाँ से, तो डिवाइड हो जाएगा तो क्या आ जाएगा nine by sixteen is equal to E square minus one. अच्छा ए यहाँ पे प्लस में आ जाएगा तो क्या आ जाएगा twenty five upon sixteen E square, तो ई की वैल्यू क्या आ जाएगी आपको फाइव अपॉन फोर। बस यही ध्यान देना था कि बी की वैल्यू यहाँ पे दी नहीं गई थी, भाई मैं देख रहा था क्योंकि यहाँ पे बी की वैल्यू दी नहीं गई है, तो सबसे पहले ये कंडीशन दिया गया, ये कंडीशन से हम बी की वैल्यू निकालेंगे, बी स्क्वायर की वैल्यू आ गई, तो ELLIPSE का कंडीशन आपको ये वाला पता होना चाहिए हाइपरबोला में, ये आप रखेंगे तो आ जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन होगा, B is the correct one. चलिए नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है। अब आपको क्या दिया गया है कि फोकस दिया गया है और डायरेक्ट सॉरी ये वर्टेक्स दिया गया है। तो फोकस कौन सा दिया गया है, प्लस माइनस ए ई दिया गया है कॉमा जीरो, मतलब A is greater than B होना चाहिए, तो A is greater than B इसमें नहीं बनेगा क्योंकि यहाँ पे नाइन आ जाएगा, यहाँ पे सिक्सटीन, ये गलत हो जाएगा, ये वाला बनेगा, और यहाँ पे आ जाएगा आ, ये वाला भी नहीं बनेगा क्योंकि इसमें इसमें चेक कर लेते हैं ना, एक्स स्क्वायर अपॉन ये जब जाएगा तो नाइन टाइम्स जाएगा, यहाँ पे जाएगा ट्वेंटी फाइव टाइम, तो ये तो नहीं होगा, तो ये तो होगा नहीं क्योंकि ये बी ग्रेटर देन ए बन रहा है, ये हमें चाहिए ए ग्रेटर देन बी, तो ये भी नहीं होगा। अच्छा इसमें शायद हो सकता है, तो ये दोनों होंगे, तो अब ये दोनों में हम चेक कर लेते हैं कि इसमें अब इसेंट्रिसिटी आपको फाइंड करना होगा सबसे पहले। इसेंट्रिसिटी के लिए क्या करते हैं, इस वाले कंडीशन में one plus B square upon A square करेंगे तो क्या आ जाएगा, वन प्लस बी स्क्वायर जब करेंगे तो क्या आ जाएगा, ये वाला पहले ओपन कर लेते हैं, तो क्या बनेगा एक्स स्क्वायर अपॉन सिक्सटीन और minus minus y square upon nine is equal to one. यहाँ पे रखेंगे आप छोटा मतलब बी स्क्वायर रखेंगे तो बी स्क्वायर क्या है नाइन अपॉन सिक्सटीन, तो क्या आ जाएगा five upon four by twenty five upon sixteen, तो फाइव अपॉन फोर आ जाएगा। तो जब हम यहाँ पे रखेंगे प्लस माइनस ए, ए की वैल्यू यहाँ से फाइंड करेंगे फोर आ जाएगा, और यहाँ से फाइव बाई फोर रखेंगे तो क्या आ जाएगा plus minus five upon zero, तो यही वाला सही हो जाएगा, ये तो गलत हो जाएगा, तो आपका B is the correct one. अच्छा अगर ऐसे आपको ना सॉल्व हो तो आप इक्वेशन वाला लगाएंगे, क्योंकि यहाँ से इसेंट्रिसिटी फाइंड करना है, A is greater than B बन रहा है, तो कौन सा लगाएंगे, B square equal to A square E square minus one, ये वाला आप लगाएंगे, ये वाला फॉर्मूला लगा के तब भी निकाल सकते हैं, तो दोनों से आ जाएगा आपका B is the correct one हो जाएगा आपका। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है देख लेते हैं।
अब क्वेश्चन में आपको दिया क्या गया है कि एक आपको इक्वेशन फाइंड करना है हाइपरबोला की और इसेंट्रिसिटी दिया गया है, फोकस दिया गया है। फोकस से हम ELLIPSE का हाइपरबोला का इक्वेशन फाइंड कर लेते हैं सबसे पहले। तो फोकस किस पे दिया गया है, plus minus a e comma zero, मतलब ट्रांसवर्स एक्सिस होना चाहिए, a is greater than b होना चाहिए। अति परवलय कह रहा है तो इसमें तो होगा नहीं क्योंकि ये दोनों बराबर कह दे रहे हैं, तो इसमें भी नहीं होगा। अच्छा इससे मल्टीप्लाई कराएंगे तो इसमें भी बराबर बन रहा है तो ये भी नहीं होगा। इस वाले में चेक कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम क्या फाइंड करेंगे, इसेंट्रिसिटी फाइंड करेंगे इस वाले कंडीशन में। तो इसेंट्रिसिटी के लिए इसको इक्वेशन पहले बना देते हैं, तो ये आ जाएगा सिक्सटीन अपॉन नाइन और ये क्या हो जाएगा y square upon nine nine से कट जाएगा तो फोर आ जाएगा इज इक्वल टू वन। अच्छा इसेंट्रिसिटी फाइंड करते हैं तो क्या हो जाएगा, a is greater than b है तो b square is equal to a square e square minus one. B square की वैल्यू फोर दी गई है, ए स्क्वायर की वैल्यू अपॉन सिक्सटीन अपॉन नाइन दी गई है, आपको ई की वैल्यू हमें फाइंड करनी है। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा thirty six upon sixteen, thirty six upon sixteen is equal to e square plus one. तो यहाँ से क्या आ जाएगा e square is equal to, यहाँ से जब हो जाएगा sixteen, thirty six plus sixteen करेंगे तो कितना आ जाएगा आपका, ऐसे आप ऐसे नहीं करते हैं ना तो ऐसे आपको रॉन्ग हो जाएगा। क्या आ जाएगा आपको thirty six upon sixteen square is equal to minus one, तो क्या आ जाएगा ई स्क्वायर is equal to यहाँ पे प्लस वन आएगा। अच्छा ये इसको सॉल्व कर लेते हैं तो नाइन अपॉन फोर आ जाएगा, तो क्या आ जाएगा ई स्क्वायर की वैल्यू यहाँ से थर्टीन अपॉन फोर आ जाएगा, तो ई की वैल्यू क्या आ जाएगी रूट थर्टीन अपॉन टू आ जाएगी। ई की वैल्यू हमें फाइंड हो गई। अच्छा अब हमें फोकस फाइंड करना है, मेन पर्पज हमारा क्या है फोकस। तो जब हम ए की वैल्यू यहाँ से फाइंड करेंगे, ए की वैल्यू क्या है sixteen, sixteen upon a square की वैल्यू सिक्सटीन अपॉन नाइन, तो ए की वैल्यू क्या आ जाएगी फोर अपॉन थ्री। तो हम जब यहाँ पे रखेंगे रूट थ्री अपॉन टू रखेंगे तो क्या आ जाएगा आपका two root thirteen upon three बन रहा है। तो ये तो फॉलो नहीं हो रहा है, जबकि हमारा इक्वेशन में क्या कह रहा है फोकस क्या है प्लस माइनस टू, तो ये भी कैंसिल हो जाएगा, तो नन ऑफ the above हो जाएगा इसमें। ये दोनों तो पहले ही कैंसिल थे, बस आपको इसेंट्रिसिटी फाइंड करना आता हो तो इसेंट्रिसिटी आप फाइंड करके आप इक्वेशन में सॉल्व करा देंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, अच्छा इसमें आपको क्या पूछा है, फोकस पूछा है। तो फोकस के लिए सबसे पहले क्या करना होगा, पहले आपको इक्वेशन बनाना होगा। तो four x square minus nine y square is equal to thirty six, अब डिवाइड कर दीजिए एक्स स्क्वायर अपॉन यहाँ पे क्या आ जाएगा nine y square upon four is equal to one, a is greater than b का बन रहा है, तो फोकस किस पे बनेगा plus minus a e upon zero, sorry a comma zero बनेगा। तो सभी हो रहे हैं तो ये वाला ऑप्शन कट रहा है, तो सी बन रहा है, तीन टाइप के बन रहे हैं। तो आप चेक करिए सबसे पहले इसेंट्रिसिटी फाइंड करिए। तो ऐसे टाइप में इसेंट्रिसिटी क्या होती है one plus b square upon a square, तो क्या आ जाएगा थर्टीन अपॉन थ्री आ जाएगा ई की वैल्यू। अच्छा, ई की वैल्यू आपको थर्टीन अपॉन थ्री आ गई, ए की वैल्यू आपको दिया गया है थ्री, अब यहाँ पे रख देंगे, थ्री थ्री से कैंसिल हो जाएगा, कॉमा जीरो, तो क्या आएगा आपका focus plus minus root thirteen comma zero, तो C is the correct one आपका हो जाएगा। ओके, ये आपको बस ये पता रहना चाहिए, अदरवाइज अच्छा इसमें कैसे कर रहे हैं, जब आपका ऐसा कंडीशन आ जाए तो क्या लगाएंगे, E is equal to one plus छोटा अपॉन बड़ा, इसमें प्लस करते हैं, छोटा अपॉन बड़ा करते हैं, छोटा अपॉन बड़ा, ये वाला लगाएंगे। अदरवाइज अगर ऐसे ना सॉल्व हो तो आप लगाएंगे वो वाला इक्वेशन की मतलब ए बड़ा है तो क्या बनेगा, जो ब्रैकेट जो बड़ा होता है वो ब्रैकेट के पास जाता है, तो ई स्क्वायर माइनस वन ऐसे सॉल्व कर लेंगे। ये वाला इक्वेशन बेटर होता है, ऐसे सॉल्व करेंगे तो भी आया आपका ऑप्शन, तो C is the correct one. चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, क्वेश्चन में आपको क्या दिया गया है, कह रहा है क्वेश्चन में किसी अतिपरवलय की अभिलंब उसकी अनुदैर्ध्य एक्स अक्ष का आधा है, तो आप कौन सा लगाएंगे, इसमें भी A is greater than B ही हम मानेंगे। तो अभिलंब मतलब लेंथ ऑफ लेटस रेक्टम क्या हो जाएगा, two B square upon A, ऐसे वाले कंडीशन में two B square upon A, और ट्रांसवर्स एक्सिस क्या होगा, ट्रांसवर्स एक्सिस कह रहा है तो ट्रांसवर्स एक्सिस टू ए होता है, और कॉन्जुगेट करता है तो टू बी होता। अच्छा कह रहा है ना अभिलंब जो है इसका आधा है, तो हम इसको आधा कर देंगे, तो इसको करेंगे तो क्या आ जाएगा, two B square is equal to A square, A square की वैल्यू आपको पता चल गई। अच्छा जब ऐसे वाला कंडीशन हो तो हम क्या लगाते हैं, अभी अभी मैंने बताया E is equal to one plus छोटा मतलब B square upon A square. अच्छा ए की वैल्यू आपको एक कोई वैल्यू आप रख दीजिए, या तो बी स्क्वायर की वैल्यू निकाल के रखिए या ए स्क्वायर की वैल्यू तो कोई भी रखेंगे तो आ जाएगा। बी ए स्क्वायर की वैल्यू माने हम मान लीजिए हमने रखा तो टू बी स्क्वायर बनेगा, यहाँ से कैंसिल हो जाएगा, क्या बनेगा आपका रूट में थ्री अपॉइंट टू आ जाएगा। इसेंट्रिसिटी आपको निकालनी थी तो C is the correct one. आपको यही ध्यान देना होगा कि A is greater than B में one plus B square root में one plus B square upon A square होता है, तो आप सॉल्व कर सकते हैं, सी आपका ऑप्शन आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है। अच्छा इसमें आपको क्या कह रहा है क्वेश्चन में कि एक दीर्घवृत्त दिया गया है, उसमें बी स्क्वायर की वैल्यू नहीं दी गई है और एक ELLIPSE दिया गया है। ELLIPSE में आपको कह रहा है कि इन दोनों के जो फोकस हैं वो कॉमन है, तो फोकस के लिए हम लगाएंगे इसका focus plus A E is equal to plus A E. अच्छा अब हम यहाँ से इसेंट्रिसिटी दोनों का फाइंड कर लेते हैं, तो इसके लिए क्या होगा, ए की वैल्यू दी गई है आपको फोर, इसकी इसेंट्रिसिटी क्या आ जाएगी वन माइनस छोटा अपॉन बड़ा, तो छोटी अपॉन बड़ी वन अपॉन करेंगे तो सिक्सटीन आ जाएगा, इसकी वैल्यू आ गई। अब इसकी वैल्यू निकाल लेते हैं, ए की वैल्यू आपको दी गई है, यहाँ से जब हम करेंगे तो क्या आ जाएगा, इसका वाला सॉल्व कर लेते हैं क्योंकि इसका दिया गया है, तो इसका वाला जब सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे डिवाइड करेंगे तो क्या आ जाएगा आपका ट्वेल्व अपॉन ए ए की वैल्यू क्या आ जाएगी आपका? ट्वेल्व अपॉन फाइव आ जाएगी। ए की वैल्यू आपको पता चल गई ट्वेल्व अपॉन फाइव ई की वैल्यू में फाइंड करना है। तो ए की वैल्यू ऐसे कंडीशन में मैंने क्या कहा था, वन प्लस बी स्क्वायर मतलब छोटा अपॉन बड़ा, तो छोटा करेंगे twenty eighty one upon twenty five और यहाँ से जब मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा twenty five upon one forty four. यहाँ से डिवाइड कर देंगे तो इसमें ऐड करेंगे तो क्या बनेगा ट्वेल्व अपॉन फाइव, इसमें ऐड करेंगे टू आपका twenty two twenty five upon one forty four, तो यहाँ से फिफ्टीन बाहर आ जाएगा, twelve upon five into fifteen upon twelve, इससे कैंसिल हो जाएगा, ये कैंसिल होके क्या बनेगा आपका थ्री आ जाएगा। अब यहाँ पे वैल्यू पुट कर दीजिए तो यहाँ पे आ जाएगा थ्री अपॉन, यही वाला सॉल्व कर दीजिए बस, B square upon sixteen, three upon four, और यहाँ से स्क्वायर कर दीजिए one minus B square upon sixteen, यहाँ पे नाइन अपॉन सिक्सटीन आ जाएगा। अच्छा इसको जब करेंगे तो सेवन अपॉन सिक्सटीन आ जाएगा, तो B square upon sixteen, B square इससे कैंसिल हो जाएगा, बी स्क्वायर बराबर आ जाएगा सेवन, तो C is the correct one. बस आपको क्या करना था इसमें, दोनों का फोकस निकाल के इक्वल करना था। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, अच्छा इसमें आपको पूछ रहा है कि आ, ऐसे ही सॉल्व कर देते हैं, क्वेश्चन को छोटा नहीं करते हैं। क्वेश्चन में कह रहा है इसेंट्रिसिटी कब फॉलो नहीं होगी, तो अतिपरवलय के लिए कंडीशन क्या होती है, E is greater than one. अच्छा इसमें देखेंगे तो तीन एक से डिवाइड हो एक से बड़ा बनेगा इसमें भी, तो इसमें भी बनेगा एक से बड़ा, और ये क्या है रूट टू, रूट टू के वैल्यू भी तो एक से बड़ी होती है, इसमें करेंगे तो ये पॉइंट में आ रहा है तो सी ए ये नहीं बनेगा, बस ये वाला भी बनेगा, ये भी बनेगा, ये भी बनेगा, तो एक ही नहीं बनेगा तो तीन नहीं बनेगा, तो C is the correct one हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, अच्छा इसमें आपको पूछा क्या गया है, लेंथ ऑफ लेटस रेक्टम पूछ रहा है, तो लेंथ ऑफ लेटस रेक्टम के लिए A is greater than B देखते हैं। अच्छा जब A is greater than B देखेंगे या B is greater than A देखेंगे तो इसमें क्या बन रहा है ए, अच्छा यही वाला मैं आपको बता रहा था, A is greater than B और बी इज ग्रेटर देन ऐसे नहीं देखते। A is greater than B देखने के बाद आपको क्या देखना होगा, प्लस माइनस बी देखना होगा। अगर प्लस है तो लगाएंगे two B square upon A, और अगर माइनस ए है तो two A square upon B, ये ट्रांसवर्स एक्सिस पे बनेगा, या तो अगर ट्रांसवर्स एक्सिस मतलब एक्स एक्सिस पे बनना चाहिए, एक्स एक्सिस पे बनता है जब तो two B square upon A लगाते हैं, तो टू बी स्क्वायर लगाएंगे सिक्सटीन अपॉन ए क्या है थ्री, तो क्या आ जाएगा आपका थर्टी टू अपॉन थ्री आ जाएगा। तो कौन सा आपका ऑप्शन सही होगा, C is the correct one. मतलब जब ट्रांसवर्स पे बने तो ये लगाते हैं, कॉन्जुगेट पे two A square upon B लगाते हैं। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, अच्छा, क्वेश्चन में कह रहा है आपको, क्वेश्चन दिया गया है आपको, वो कह रहा है कि एक फोकस दिया गया, सॉरी डिस्टेंस बिटवीन फोकस दिया गया टू सिक्सटीन और इसेंट्रिसिटी दिया गया सिक्सटीन, सॉरी रूट टू। अच्छा, E is equal to root two मतलब रेक्टेंगुलर हाइपरबोला, और ये दिया गया है, तो क्या हो जाएगा two A E is equal to sixteen होगा, क्योंकि यही होगा, क्योंकि डिस्टेंस बिटवीन फोकस क्या होता है टू ए ई। अच्छा, अब आप यहाँ से सॉल्व कर लेंगे, अदरवाइज क्या कीजिए आप यही वैल्यू वैल्यू निकाल लीजिए आप सब में। तो जब यहाँ से निकालेंगे तो क्या बनेगा, दोनों बराबर हैं। अच्छा, जब हम यहाँ से करेंगे ए बराबर, ये यहाँ से जब डिवाइड करेंगे तो क्या आ जाएगा थर्टी टू थर्टी टू, और ए स्क्वायर जब हम करेंगे तो रूट में आएगा, तो ये तो होगा नहीं। अच्छा, जब हम यहाँ से करेंगे टू इंटू थर्टी टू करेंगे तो ए स्क्वायर ए की वैल्यू क्या आ जाएगी आपका रूट थर्टी टू, मतलब रूट में से बाहर आ जाएगा आपका फोर रूट टू, और ई की वैल्यू भी रूट टू दी गई है, तो यहाँ से जब हम मल्टीप्लाई कराएंगे तो दो दो और यही बन रहा है सिक्सटीन, तो ए इज करेक्ट, आपका ए करेक्ट हो जाएगा। और इसमें चेक करेंगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा टू इंटू ए स्क्वायर की वैल्यू क्या आ जाएगी, ए की वैल्यू आपको निकालना है क्योंकि टू ए की वैल्यू सिक्सटीन आनी चाहिए, ए की वैल्यू जब हम यहाँ से फाइंड करेंगे तो फोर बनेगा और रूट टू मतलब ए रूट एट रूट टू बन रहा है, तो ये तो नहीं बनेगा, ये भी नहीं बनेगा, ऐसे सब चेक कर लेंगे। पहला ही ऑप्शन आपका बन रहा था तो फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा आपका, आपको ऑप्शन से चेक करना था। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है देख लेते हैं। अब आपको क्या कह रहा है क्वेश्चन में कि जब हम क्वेश्चन को हमने देखा तो बन रहा है आपका nine y square minus four x square equal to thirteen thirty six. अच्छा, माइनस जब कॉमन करेंगे तो आपका x square upon nine minus y square upon four is equal to minus one, ऐसे वाला कंडीशन कॉन्जुगेट पे बनता है। कॉन्जुगेट पे फोकस क्या होता है zero comma plus minus b बनता है, तो आपका ये तो ऑप्शन ऐसे ही रॉन्ग हो गए, तो ये वाला और ये वाला ऑप्शन करेक्ट होगा। अब आपको बी की वैल्यू फाइंड करनी होगी सबसे पहले, हाँ सॉरी ई ई की वैल्यू फाइंड करनी होगी। तो ऐसे वाले कंडीशन में क्या होता है, आ, याद करने के लिए मैंने कहा क्या कहा था, b is greater than a याद करेंगे क्योंकि इलिप्स का कंडीशन हमें फाइंड करना है, तो ए की स्क्वायर इक्वल टू जो बड़ा होता है वो कोष्टक के पास जाएगा, तो e square minus one, a square की वैल्यू क्या दी गई है आपको नाइन, बी स्क्वायर की वैल्यू फोर दी गई है, ई की वैल्यू हमें फाइंड करनी है, यहाँ से nine by four plus one equal to e square, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा थर्टीन अपॉन फोर, मतलब रूट में थर्टीन अपॉन टू आ जाएगा। ई की वैल्यू आपको फाइंड हो गई, ए, ए की वैल्यू आपको दी गई, सॉरी बी की वैल्यू दी गई है, तो <clears throat> zero comma plus minus b की वैल्यू क्या दी गई है टू, टू इंटू रूट में thirteen upon two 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 से कैंसिल, तो फोकस क्या आ जाएगा zero comma plus minus root में थर्टीन, तो बी इज आपका करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, और ये आपका क्वेश्चन लास्ट क्वेश्चन है। अच्छा, आपको क्वेश्चन में कह रहा है आपको फोकस फाइंड करना है, तो फोकस के लिए मैं कह रहा हूँ सबसे पहले आप डिवाइड करेंगे, इक्वेशन बनाएंगे, एक्स स्क्वायर अपॉन यहाँ क्या आ जाएगा sixteen, y y square upon nine is equal to one, a is greater than b बन रहा है। याद करने के लिए मैंने कहा है हाइपरबोला, ELLIPSE के लिए तो अप्लाई होता है, हाइपरबोला को याद करने के लिए हम ELLIPSE से मैच करेंगे। तो a is greater than b बन रहा है, तो मतलब कहाँ पे इक्वेशन आपका फोकस बनेगा, ए ई कॉमा जीरो बनेगा, इस पे बनेगा एक्स एक्सिस पे, तो ये तो कैंसिल हो जाएंगे, ये कैंसिल हो जाएगा, ये भी कैंसिल हो जाएगा, B is the correct one. अच्छा, आप सॉल्व करेंगे तो बी आएगा आपका, तो बी आपका राइट हो जाएगा। आप ऑप्शन से रीचेक करके आप सही कर सकते हैं, तो बी आपका सही हो जाएगा। और आज के लिए इतना ही, जुड़ने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं कल की क्लास में।